नमस्कार, मैं शुभांगी भारती, भारती शेयर मार्केट के आज के फ्री यूट्यूब लर्निंग सेशन में आप सभी का तहे दिल से स्वागत करती हूँ। आज का हमारा टॉपिक है ऑप्शन ग्रीक्स। आज हम लोग देखने वाले हैं ऑप्शन ग्रीक्स के बारे में। एकदम सिंपल और इजी लैंग्वेज में मैं आपको ऑप्शन ग्रीक्स आज समझाने वाली हूँ। तो आइए हम लोग देखते हैं ऑप्शन ग्रीक्स के बारे में। तो हम लोग आज किसके बारे में देखेंगे? ऑप्शन ग्रीक्स के बारे में। ओके, 5 टाइप्स के ऑप्शन ग्रीक्स है। फर्स्ट है थीटा, डेल्टा, गामा, वेगा और रो। ये 5 टाइप के ऑप्शन ग्रीक्स है। तो आज हम लोग दो ग्रीक्स के बारे में, ऑप्शन ग्रीक्स के बारे में जानेंगे। एक है थीटा और दूसरा है डेल्टा। तो थीटा को सबसे पहले हम लोग समझते हैं, क्या है थीटा। थीटा जो है वो टाइम को बताता है, टाइम डीके को क्या करता है, बताता है। तो एक एग्जाम्पल लेके हम लोग थीटा समझेंगे। सपोज मान के चलो अभी निफ्टी है, निफ्टी जो है वो 18,000 चल रहा है। कितना चल रहा है? 18,000 चल रहा है। और हम लोग क्या करने वाले हैं, इसका कॉल बाय करने वाले हैं। अगर हम लोग मान के चलो कि हमें 100 रुपए का हमने क्या किया, प्रीमियम हमने भरा। ओके, तो यहाँ पे अभी थीटा कैसे वर्क करता है वो हम लोग देखेंगे। अभी मान के चलो हमने 27/10 को ये पोजीशन लिया था, निफ्टी 18,000 का मार्केट प्राइस चल रहा था। एटीएम, ओटीएम या फिर आईटीएम लेके हमने क्या किया था, कॉल को बाय किया था, 27 तारीख को किया था। तो हमने 100 रुपये का क्या किया था, प्रीमियम भरा था, करेक्ट। अभी 27 को हमने पोजीशन लिया है मार्केट, अभी दूसरा दिन 28/10 को मार्केट क्या हुआ, साइडवेज रहा, मतलब मार्केट ने कुछ भी मूवमेंट नहीं दिया, मार्केट क्या हुआ, साइडवेज रहा। तो अभी मार्केट साइडवेज रहा है तो ये प्रीमियम का क्या होगा, ये कम होगा, बढ़ेगा या वहीं पे रहेगा? क्योंकि मार्केट तो साइडवेज है, मार्केट तो ऊपर ही नहीं गया, ऊपर भी नहीं गया और नीचे भी नहीं गया, मार्केट साइडवेज है। तो प्रीमियम का क्या होगा, तो ये प्रीमियम जो है ना वो 80 रुपीज हो जाएगा। अभी आप बोलोगे ऐसा क्यों, ये कम क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ पे थीटा काम कर रहा है। मतलब क्या, अगर आपने 100 रुपीज़ का प्रीमियम भरा है, एक दिन 27 को लिया था, 28 चल रहा है, तो उसका क्या होगा, आपको यहाँ पे थीटा लगेगा और आपका जो प्रीमियम है वो टाइम डीके की वजह से कम होगा। अभी 29 तारीख का हम लोग एग्जांपल लेते हैं। जैसे कि 29 तारीख हो गया, 27 को पोजीशन लिया, 28 को 100 रुपये का प्रीमियम 80 रुपये हो गया। अभी 29 तारीख का देखेंगे, 29 तारीख को मार्केट बहुत बढ़ा, बहुत ऊपर चला गया। तो अभी इस कंडीशन में क्या होगा, तो इस कंडीशन में भी जो है प्रीमियम जो है आपका वो कितना होगा, 70 रुपीज़ होगा। अभी आप बोलोगे मार्केट ऊपर चला गया है पर प्रीमियम क्यों 70 हो गया? हाँ, तो इसमें क्या होगा, डेल्टा के हिसाब से, अभी वो डेल्टा क्या है मैं आपको बताऊंगी नेक्स्ट इसमें। तो डेल्टा के हिसाब से प्रॉफिट ऐड होगा वो अलग बात है, पर आपको यहाँ पे क्या लगेगा, टाइम डीके लगेगा। यहाँ पे थीटा काम कर रहा है, मार्केट ऊपर भी चला गया तो भी आपको क्या लगेगा, यहाँ पे थीटा लगेगा। डेल्टा के हिसाब से कुछ प्रॉफिट वो ऐड हो जाएगा वो अलग बात है। जैसे कि जो 200 पॉइंट बढ़ा है, 200 के कैलकुलेशन अगर हम डेल्टा के हिसाब से करेंगे तो अगर 50 रुपीज़ बढ़ रहा है तो क्या होगा, ये 70 में 50 ऐड होगा, मतलब आपका प्रीमियम क्या 120 हो जाएगा, पर आपको यहाँ पे थीटा लगेगा। सेम वैसे ही अगर आप 30 तारीख चल रहा है, ओके, मार्केट और ऊपर चला गया तो भी आपका प्रीमियम क्या होगा, कम होगा, प्लस डेल्टा के हिसाब से आपको क्या होगा, प्रॉफिट ऐड होता चला जाएगा। मतलब क्या, अगर आपने कॉल बाय किया है, कॉल बाय किया है तो मार्केट ऊपर चला जाए, साइडवेज रह जाए या फिर नीचे चला आ जाए तो भी आपको क्या होगा, थीटा लगेगा। क्या होगा, थीटा लगेगा, और आपका जो प्रीमियम है वो क्या होगा, कम कम होता चला जाएगा, क्योंकि थीटा यहाँ पे काम कर रहा है, राइट। ये समझ में आया अभी? अभी हम लोग क्या देखेंगे, डेल्टा के बारे में देखेंगे। तो क्या है डेल्टा, डेल्टा को कैसे कैलकुलेट करना है वो हम लोग अभी देखेंगे। डेल्टा जो है इसमें आपको याद रखने वाली बात यह है कि डेल्टा का जो रेंज है वो 0 to 1 है। ओके, अब एक एग्जाम्पल लेके हम लोग डेल्टा को समझेंगे। मान के चलो अभी निफ्टी जो है वो 18,000 चल रहा है और हमने क्या किया, उसका कॉल बाय किया। क्या किया, कॉल बाय किया और हमें 100 रुपीज़ का प्रीमियम मिला, प्रीमियम हमने पे किया, बराबर। अभी डेल्टा समझने से पहले हमें और एक चीज़ समझनी बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि उससे ही हम डेल्टा को कैलकुलेट कर सकते हैं। अभी हम लोग अगर मार्केट मान के चलो अभी 18,000 का निफ्टी चल रहा है, हमें कॉल बाय करना है, उस हिसाब से हम लोग क्या करेंगे, OTM क्या है, ATM क्या है और ITM क्या है, ये हम लोग यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। तो ATM, OTM और ITM ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब आप ऑप्शन में ट्रेडिंग करते हो तो आपको ये OTM क्या है, ATM क्या है और ITM क्या है, ये समझना बहुत ही जरूरी है। तो अगर आप देखोगे तो ATM जो है, ATM मतलब अभी मान के चलो निफ्टी का प्राइस चल रहा है 18,000 का और हमें कॉल बाय करना है, तो अगर हम लोग 18,000 ही स्ट्राइक प्राइस लेते हैं तो ये क्या हो गया, हमारा ATM हो गया, राइट।
उसके बाद OTM क्या है, अभी मान के चलो निफ्टी चल रहा है 18,000 का और हमें कॉल बाय करना है, ओके। तो OTM हो गया इसका 18,100 का, करेक्ट। और ITM जो है, अभी मान के चलो निफ्टी 18,000 चल रहा है, हमें कॉल बाय करना है, तो ITM जो है 17,900 का। इसको क्या बोलेंगे, अगर हम 17,900 की स्ट्राइक प्लेस लेते हैं तो ये हो गया ITM। और डेल्टा का जो रेंज है वो ऐसा है, डेल्टा का रेंज है ATM में 0.5 होता है, ITM में वो नियर टू 1 रहता है, पर एकदम डीप ITM में वो 1 रहता है, अदरवाइज वो 0.8 0.7 रहता है, और डीप ITM में वो क्या होता है, 1 होता है, राइट। अभी OTM में क्या है इसका, OTM में एकदम डीप OTM में इसका क्या रहता है, डेल्टा 0 रहता है, पर हाँ नॉर्मल, मतलब अगर नॉर्मल OTM रहेगा तो उसको 0.1 0.2 का क्या रहता है, डेल्टा रहता है। तो अभी हम लोग इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे वो हम लोग अभी देखेंगे। पर सबसे इम्पोर्टेंट आप अगर देखोगे तो ITM जो है, ITM के लिए प्रीमियम ज़्यादा रहता है। जैसे कि ITM के लिए अगर 100 रुपये प्रीमियम रहेगा तो ATM के लिए क्या होगा, 80 रहेगा, और OTM के लिए सबसे कम प्रीमियम रहेगा। और ये सिर्फ मैं कॉल के लिए OTM, ITM और ATM मैंने बताया है, पर अगर पुट रहेगा तो इसके एग्जैक्टली उल्टा होता है। तो आपको क्या करना है, एक सिर्फ कॉल का याद रखना है, OTM क्या है, ITM क्या है, उसके उल्टा ही पुट का करना है आपको। ओके, तो हम लोग अभी कैलकुलेट करेंगे डेल्टा कैसे कैलकुलेट करना है वो हम लोग क्या करेंगे अभी देखेंगे। मैं आपको एकदम ईजी तरीके से समझा रही हूँ ये, क्योंकि ये ड्रॉ चार्ट मैंने इसलिए ड्रॉ किया है कि आपको भी एकदम इजी वे से आपको समझ में आए। अभी हम लोग यहाँ पे देखेंगे ITM, ATM, right, then OTM। अभी जो वहां पे लिखा है हमने वो सेम हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे लिखेंगे। ITM के लिए डेल्टा कितना होता है, नियर टू 1, एकदम डीप ITM में नियर टू 1 डेल्टा रहता है। अभी ये 1 क्यों लिया है, वैसे 0.8 0.7 ऐसा रहता है, 0.9 रहता है, एकदम डीप में ITM में 1 डेल्टा रहता है। फिर कैलकुलेशन के लिए इजी है और आपको भी समझने में चीज़ें आसानी हो, इसलिए मैंने अराउंड एकदम 1 लिया है। अभी ATM में जो है डेल्टा 0.5 का होता है और OTM में जो डेल्टा है 0.1 के लगभग होता है और डीप OTM में 0 होता है, राइट। अभी हमने देखा प्रीमियम जो है वो ITM के लिए हमने 100 रुपये का भरा था, हमने वहां पे लिखा है 100 रुपये का प्रीमियम ये किया था। ATM के लिए 80 रुपये का प्रीमियम और OTM के लिए 60 रुपीज़ का प्रीमियम, राइट।
अभी मान के चलो निफ्टी हमने कॉल बाय किया है, 18,000 का क्या चल रहा है, CMP current market price चल रहा है, और मार्केट ऊपर चला गया, मतलब कितना चला गया, 18,100 हो गया, मतलब क्या हुआ, 100 पॉइंट से क्या हुआ, मार्केट बढ़ा। ओके, 100 पॉइंट्स आपको मिले। हम लोगों ने क्या किया है, कॉल को बाय किया है, तो 18,000 से मार्केट ऊपर बढ़ा तो 100 पॉइंट हमें मिले, राइट। ये हम लोग यहाँ पे लिखेंगे, हमें कितने मिले, 100 पॉइंट मिलेंगे, क्योंकि हमें क्या करना है, कितना पॉइंट बढ़ा तो उसके हिसाब से हम डेल्टा कैसे कैलकुलेट करेंगे वो हमें देखना है। तो अगर 100 पॉइंट मार्केट बढ़ता है तो आईटीएम में डेल्टा के हिसाब से हमें कैसा प्रॉफिट होता है वो हम लोग देखेंगे। आईटीएम का हम लोग देखने वाले हैं। और हमें कितने पॉइंट्स मिला है, 100 पॉइंट्स मिला है। मार्केट क्या हुआ, 18,000 से 18,100 हो गया, हमें 100 पॉइंट्स मिला है, राइट। और इसका आईटीएम का डेल्टा कितना है, 1, तो 100 पॉइंट मिला, जितने पॉइंट्स मिले उतने इंटू 1। अगर आपको 200 पॉइंट्स मिलते तो आप यहाँ पे 200 लिखते, तो 100 पॉइंट्स इंटू 1 अगर आप करोगे तो इसका कैलकुलेशन आता है 100, राइट। तो ये 100, ये हमने क्या किया है, डेल्टा को क्या किया है, हमने डेल्टा कैलकुलेट करके लिया है, राइट। तो ये 100 प्लस आपने जो प्रीमियम भरा था पहले स्टार्टिंग में, जो प्रीमियम हम लोगों ने भरा था यहाँ पे आईटीएम लेने के लिए, 18,000 का मार्केट प्राइस चल रहा था, हमें कॉल बाय करना था, हमने आईटीएम में क्या किया था, बाय किया था, तो 100 रुपये हमें क्या करा हुआ, प्रीमियम भरना पड़ा। तो वो 100 रुपीज़ प्लस आपने जो डेल्टा कैलकुलेट किया है वो, तो इसका अगर कैलकुलेशन करते हैं तो 200 आपका क्या हुआ, प्रीमियम में पॉइंट्स आपके 100 ऐड हुए डेल्टा के हिसाब से, डेल्टा कैलकुलेट करते तो 200 इंटू अगर 50 करोगे आप, क्योंकि ये 50 क्या है, ये निफ्टी का लॉट साइज है, 200 इंटू 50 करेंगे तो इसका ये आता है 10,000, कैलकुलेशन आता है 10,000, राइट। अभी इसमें क्या था आपका 100 रुपए का क्या था आपका प्रीमियम आपने ऑलरेडी भरा था, तो ग्रॉस प्रॉफिट आपको कितना हुआ, नेट प्रॉफिट आपको हुआ 5,000 का, ग्रॉस तो हुआ 10,000 का, पर उसमें आपका 100 रुपए का इन्वेस्टमेंट भी था, तो 5,000 का क्या हुआ आपको आईटीएम आपने लिया 5,000 का, उसमें आपको डेल्टा कैलकुलेट करके क्या हुआ, 100 पॉइंट बढ़ने से आपको प्रॉफिट मिला। अभी हम लोग देखेंगे एटीएम के बारे में। अभी एटीएम में आपको कैसे प्रॉफिट होता है वो हम लोग देखेंगे। डेल्टा को एटीएम में कैसे कैलकुलेट करना है और उसके हिसाब से कैसा प्रॉफिट हमें मिलेगा डेल्टा कैलकुलेट करके वो हम लोग देखेंगे। अगर मार्केट कितना बढ़ता है, 100 पॉइंट से ऊपर बढ़ता है, हम लोग देख रहे हैं एटीएम के बारे में, राइट। मार्केट कितना पॉइंट बढ़ा, 18,000 से 18,100 हो गया, मतलब 100 पॉइंट्स आपको मिले, राइट, 100 पॉइंट। पर हमने देखा है एटीएम का जो डेल्टा है, एटीएम का एट the money option का, वो है 0.5 का, राइट, इंटू 0.5 करेंगे हम लोग तो इसका कैलकुलेशन आता है 50। मतलब हमने क्या किया यहाँ पे डेल्टा कैलकुलेट करके लिया है, ओके। तो ये 50 जो है, ये 50 प्लस 80 रुपीज आपने क्या किया था, प्रीमियम भरा था, हमने देखा है आईटीएम के लिए ज़्यादा प्रीमियम लगता है, एटीएम के लिए क्या होता है, कम लगता है, और ओटीएम के लिए उससे भी कम लगता है। तो हम लोग क्या लेंगे अभी, एटीएम का प्रीमियम यहाँ पे लेंगे। तो 50 प्लस 80 कितना होता है, 130, राइट। तो 130 इंटू अगर लॉट साइज आप करोगे, निफ्टी का लॉट साइज है 50, 130 इंटू 50 रुपये लॉट साइज करेंगे तो होगा 6500। ये क्या हुआ आपका ग्रॉस प्रॉफिट हुआ। आपने सब डेल्टा वगैरह कैलकुलेट किया, 6500 का क्या हुआ आपको ग्रॉस प्रॉफिट हुआ। और अगर आप इसमें से अगर ये माइनस करते हैं, जो आपने इन्वेस्टमेंट किया था वो अगर माइनस करते हैं तो उसका कैलकुलेशन आता है 2500, राइट। अभी हम लोगों ने देखा आईटीएम का डेल्टा 1 था, 100 पॉइंट से मार्केट बढ़ा तो हमें 5000 का प्रॉफिट मिला। एटीएम जो है, एटीएम का डेल्टा 0.5 था, 100 पॉइंट से मार्केट बढ़ा तो उसको क्या हुआ, 2500 का प्रॉफिट हुआ। अभी हम लोग देखेंगे ओटीएम के बारे में। ओटीएम जो है, ओटीएम के लिए डेल्टा क्या होता है, कम होता है, कितना है, 0.1 के आसपास। अगर वो डीप रहेगा तो 0 ही रहता है डेल्टा, ओके। तो 100 पॉइंट मार्केट बढ़ा है, जैसे कि 18,000 से 18,100 हो गया, तो 100 पॉइंट्स हमने यहाँ पे लिखे हैं। हमें डेल्टा कैलकुलेट करना है, 100 पॉइंट्स बढ़े हुए प्लस इस ओटीएम का डेल्टा कितना है, 0.1, राइट। तो इसका कैलकुलेशन आता है 10। ये हमने क्या किया, डेल्टा कैलकुलेट करके लिया। तो 10 प्लस आपने जो इन्वेस्टमेंट किया था इसके लिए प्रीमियम कितना था, 60, ओके। तो 10 प्लस 60 अगर करेंगे तो इसका कैलकुलेशन आता है 70, राइट। तो 70 इंटू निफ्टी का जो लॉट साइज है वो 50 है, राइट। तो इसका अगर कैलकुलेशन करते हैं हम लोग तो इसका कैलकुलेशन आता है 3500, राइट। अभी इसमें हमारा इन्वेस्टमेंट भी था, कितना था, हमने 60 रुपये का प्रीमियम पे किया था, तो हमें प्रॉफिट कितना मिला, प्रॉफिट हमें मिला 500 का, राइट। ये आप कैलकुलेट करके देख सकते हैं, ये सभी चीज़ें आप कैलकुलेट करके देख सकते हैं। तो हमें क्या हुआ, 500 का आपको क्या हुआ, हमें प्रॉफिट मिला, राइट। अभी हम लोग इसके बारे में देखेंगे थोड़ा सा, एक बार इस पर नज़र डालेंगे। एटीएम जो था, आईटीएम का कितना ये था, डेल्टा था 1, एटीएम का डेल्टा 0.5, ओटीएम का कितना था 0.1, राइट। आईटीएम का डेल्टा 1 होता है, ओके, इसको प्रीमियम ज़्यादा लगता है और प्रॉफिट भी ज़्यादा होता है। अगर एटीएम के बारे में देखोगे तो डेल्टा मिडिल रेंज में होता है, 0.5 का डेल्टा है, प्रीमियम इसको कम लगता है, एटीएम में प्रीमियम कम लगता है और प्रॉफिट भी ITM से कम होता है। और अगर OTM के बारे में देखोगे तो OTM में 0.1 का डेल्टा है, आपको प्रीमियम ITM और ATM से भी क्या हुआ था, आपको प्रीमियम कम लग रहा था, पर प्रॉफिट भी आपको क्या हुआ है, कम हुआ है। तो ये सब ऐसा कैलकुलेशन है और इस हिसाब से हमें क्या करना है, डेल्टा को कैलकुलेट करना है। तो आज हमने थीटा और डेल्टा के बारे में देखा। थीटा और डेल्टा के बारे में जितना हो सके उतना इजी लैंग्वेज में मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। अभी आने वाले वीडियो में हम गैमा, वेगा और रो के बारे में जानेंगे। इस